अस्सलाम वालेकुम students, I hope you all are fine. आज हम स्टडी करेंगे चैप्टर नंबर 2 के numericals 2.1, 2.2 एंड 2.3। तो फिर हम स्टार्ट करते हैं। न्यूमेरिकल स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि numericals इंसान को मुश्किल तब लगते हैं अगर उसको फार्मूलाज ना आते हों। आपको फार्मूलाज जो है जब अच्छे तरीके से आते होंगे तो आपके numericals बहुत ईजिली सॉल्व हो जाएंगे। एंड सेकेंडली कि आपको स्टेटमेंट जो है वो समझने की ज़रूरत होती है। अगर आपको ये नहीं सही से समझ आएगा कि उसके अंदर गिवन क्या क्या है, फाइंड क्या करना है, तो आप ईजिली न्यूमेरिकल को सॉल्व नहीं कर सकते। सबसे पहले आपने जो स्टेटमेंट है, जो क्वेश्चन है, उसको समझना है, उसकी एक एक लाइन जो है वो आपने सही से पढ़नी है ताकि आपको पता हो कि उसके अंदर गिवन क्या क्या है, रिक्वायर्ड क्या क्या है। और अगर आपको फॉर्मूला आता है तो फिर आपके पास जो न्यूमेरिकल है वो ईजिली सॉल्व हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं 2.1 न्यूमेरिकल। सबसे पहले मैं इसकी जो क्वेश्चन है वो पढ़ रही हूँ। A train moves with a uniform velocity of 36 kilometer per hour for 10 seconds. Find the distance traveled by it. अब इसके अंदर सब देखें सबसे पहले कि गिवन क्या क्या। A train moves with a uniform velocity of 36 kilometer per hour. ये होगी हमारे पास वेलोसिटी, पहली चीज़ जो इसके अंदर गिवन थी। सेकंड, फॉर 10 सेकेंड्स, सेकंड है इट इज़ टाइम, ये होगी इसकी सेकंड चीज़, ये थी वेलोसिटी, ठीक है। Find the distance travelled by it, हमने फाइंड क्या करना है इसके अंदर, डिस्टेंस जो कि होता है डिनोटेड बाय एस। अब देखते हैं यहाँ पर हमने गिवन में क्या क्या लिखा हुआ है। Given data v is equals to 36 kilometre per hour, और वेलोसिटी का जो ऐसा यूनिट है, इस चैप्टर के अंदर हमने स्टडी किया था जो वेलोसिटी वाला टॉपिक है कि वेलोसिटी का ऐसा यूनिट होता है मीटर पर सेकेंड। तो हमने किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना है और ये कन्वर्जन जो है वो आपके बुक में एक साइड पे टेबल ड्रॉ हुआ हुआ है इसी चैप्टर में, उसके अंदर ये कन्वर्जन्स लिखी हुई हैं कि how to convert kilometre per hour into metre per second and how to convert metre per second into kilometre per hour. तो ये आपने वहाँ से देख लेना है, इसको याद कर लेना है क्योंकि ये numericals के अंदर आगे बहुत ज़्यादा यूज़ होगा। इसको कन्वर्ट करने के लिए हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे 1000 से और डिवाइड करेंगे 3600 से। 36 मल्टीप्लाई बाय 1000 डिवाइडेड बाय 3600, क्योंकि एक आवर में सेकेंड्स होते हैं 3600 और एक किलोमीटर में मीटर, अ, 1000 मीटर्स होते हैं। तो हम 36 को मल्टीप्लाई कर देंगे 1000 मीटर एंड डिवाइड कर देंगे 3600 सेकेंड से, तो हमारे पास वेलोसिटी आ जाएगी 10 मीटर पर सेकेंड। ये आ गई हमारे पास velocity in its SI unit. Time हमारे पास यहाँ पर सेकेंड चीज़ गिवन थी टाइम, यहाँ हमने लिख दिया टाइम 10 सेकेंड्स। दो चीज़ें गिवन थी, दोनों हमने गिवन डाटा में लिख दी।
अब तीसरा क्या था, find the distance travelled by it. अब टू फाइंड हमने यहाँ क्या फाइंड करना है, डिस्टेंस, जो कि डिनोट होता है एस से। हमने फार्मूला यही डिस्टेंस और वेलोसिटी के अंदर ही स्टडी किया था, S is equals to V T. ये वेलोसिटी का फार्मूला था, उसके अंदर से हमने फार्मूला निकाला था S is equals to V T. Velocity हमारे पास गिवन है 10 मीटर पर सेकेंड, टाइम गिवन है 10 सेकेंड। फार्मूला के अंदर सिंपल सिंपल वैल्यूज पुट करनी है, 10 मल्टीप्लाई बाय 10, S is equals to 100 metre. और न्यूमेरिकल के अंदर एंड पे आंसर में यूनिट लाजमी लिखना है, यूनिट नहीं लिखेंगे तो उसके मार्क्स कटते हैं, आपने यूनिट लाजमी लिखना है। तो ये था हमारा पहला न्यूमेरिकल जिसके अंदर हमारे पास, अ, वैल्यूज़ गिवन थी, दो चीज़ें गिवन थी, वेलोसिटी एंड टाइम, और फाइंड करना था डिस्टेंस। फार्मूला हमने यूज़ किया S is equals to V T and हमारा सिंपल वैल्यूज़ पुट किया एंड आंसर आ गया। न्यूमेरिकल नंबर 2.2, इसमें अगेन सबसे पहले क्वेश्चन को समझना है, उसमें क्या क्या गिवन है, क्या क्या फाइंड करना है, और फॉर्मूला आपको याद होने चाहिए अच्छे तरीके से, तो आपका न्यूमेरिकल सॉल्व हो जाएगा। स्टेटमेंट क्वेश्चन देखते हैं। A train starts from rest. Rest यानी कि उसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी हुई, ज़ीरो। जब भी हम देखें कोई चीज़ रेस्ट पे है तो उसकी वेलोसिटी क्या होगी, ज़ीरो। तो हम यहाँ लिख देंगे velocity is zero. It moves through 1 kilometre, distance S is equals to 1 kilometre in 100 seconds. Time आ गया 100 seconds with uniform acceleration. What will be its speed at the end of 100 seconds? Find क्या करना है, speed, velocity at the end, यानी कि फाइनल वेलोसिटी हमने यहाँ पर फाइंड करनी है। इनिशियल वेलोसिटी हमारे पास यहाँ पर गिवन थी, जब उन्होंने कह दिया कि रेस्ट है तो हमें पता चल गया कि उसकी जो इनिशियल वेलोसिटी है वो है ज़ीरो, और यहाँ वो कह रहे हैं what will be the speed at the end of ten, at the end of 100 seconds, यानी कि हमने फाइंड क्या करना है, V F final velocity. Given क्या क्या है, एक तो इनिशियल वेलोसिटी गिवन थी 1 kilometre, distance S, 100 seconds, time. अब देख लेते हैं यहाँ पर given data, V I is equals to 0, क्योंकि यहाँ पर मेंशन है रेस्ट पे है ट्रेन, अभी ट्रेन मूव नहीं हुई है, रेस्ट पे है, तो उसकी initial velocity 0, time 100 seconds, distance S 1 kilometre है, डिस्टेंस को हमने इसके ऐसे यूनिट मीटर में कन्वर्ट करना है तो 1 kilometre is equals to 1000 metre. यहाँ हम लिख देंगे इसको इन मीटर क्योंकि वो उसका ऐसा यूनिट है। ये तीन चीज़ें गिवन थी हमारे पास। फाइंड क्या करना है, speed at the end of 100 second, यानी कि फाइनल वेलोसिटी वी एफ। फार्मूला वही हम यूज़ कर रहे हैं, S is equals to V T. यहाँ हम लिखेंगे वी एवरेज, क्योंकि यहाँ एक वेलोसिटी हमारे पास नहीं गिवन, वेलोसिटी हम यहाँ पर एवरेज यूज़ करेंगे। और किसी भी चीज़ का एवरेज हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, मैथ्स के अंदर आप लोगों ने स्टडी किया होगा। अगर हमारे पास फॉर एग्जांपल तीन क्वांटिटीज़ हैं, 3 6 4, ठीक है, ये तीन क्वांटिटीज़ हमारे पास, हमने इनका एवरेज लेना है। एवरेज कैसे लेंगे, Three plus six plus four, इन तीनों क्वांटिटीज़ को हम ऐड कर देंगे। और कितनी है क्वांटिटीज़? तीन क्वांटिटीज़ हैं, तो इनको हम डिवाइड कर देंगे बाय थ्री और इसका पास हमारे पास जो आंसर है वो आ जाएगा, इसका एवरेज निकल आएगा। इस तरह हम लेते हैं एवरेज, जितनी भी क्वांटिटीज़ हैं उनको ऐड करना है और जितने नंबर हैं उनसे हमको डिवाइड कर देंगे। इस तरह लेते हैं हम एवरेज। अब यहाँ पे हमारे पास दो वेलोसिटीज़ हैं, एक इनिशियल वेलोसिटी वी आई और एक है फाइनल वेलोसिटी वी एफ, और दो क्वांटिटीज़ हैं तो हम इसको डिवाइड कर देंगे बाय टू, तो इसका ये आ जाएगी एवरेज वेलोसिटी। फार्मूला अब हमने सिर्फ ओपन किया है, एवरेज को ओपन किए, बस अभी हमने सिर्फ फार्मूला ओपन किया यहाँ तक। डिस्टेंस कितना हमारे पास? थाउजेंड मीटर, यहाँ हमने पुट कर दिया thousand metre. V I zero, V F find करना है, टी है हमारे पास हंड्रेड सेकेंड्स, यहाँ पे हमने हंड्रेड सेकेंड्स पुट कर दिया। वैल्यू सिंपल सिंपल हमने फार्मूला में अभी तक पुट की है। अब टू इधर पे क्या हो रहा है, यहाँ टू हो रहा है डिवाइड, इधर जाएगा तो हो जाएगा मल्टीप्लाई, यहाँ हंड्रेड जो है वो हो रहा है मल्टीप्लाई, इधर आके क्या हो जाएगा डिवाइड, ठीक है। Two multiply by thousand divided by hundred, ये आ जाएगा ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। हंड्रेड, यहाँ इस हंड्रेड में से तो ज़ीरोस कट कर देना पहले, सिंपल सिंपल कटिंग हो रही है, दो ज़ीरो यहाँ से दो ज़ीरो यहाँ से, बचा टेन, एक मिनट, ये ten and two, two multiply by ten twenty metre per second, ये आ गया हमारे पास फाइनल वेलोसिटी। एंड यूनिट लिखना लाजमी है, यूनिट नहीं लिखेंगे तो मार्क्स कट जाएंगे। ये था हमारा सेकंड न्यूमेरिकल, इसके अंदर हमने सिंपल सिंपल हमने फार्मूला में वैल्यूज़ पुट किए हैं। एंड अगेन मैं आपको बताऊँ, आपको फार्मूला जो हैं वो अच्छे तरीके से आ-, आते होने चाहिए ताकि आप numericals को सॉल्व कर सकें ईजिली। न्यूमेरिकल नंबर 2.3 स्टेटमेंट देखते हैं। A car has a velocity of 10 meter per second. बता दी उन्होंने कि इसकी वेलोसिटी है, यहाँ वैसे मैंने मार्क किया हुआ नीचे अंडरलाइन की हुई जो चीज़ें यहाँ पर गिवन है। ये आ गया 10 मीटर पर सेकेंड इसकी initial velocity. It accelerates at 0.2 meter per second square, ये आ गई इसकी acceleration for half minute time. Find the distance traveled during this time. Find क्या करना है, distance S, and the final velocity of the car. Final, ये उन्होंने खुद ही बता दी कि हमने क्या फाइंड करना है, फाइनल वेलोसिटी, यानी कि जो हमारे पास पहली वाली वेलोसिटी गिवन थी वो थी इनिशियल वेलोसिटी, क्योंकि वो फाइंड करने को कह रहे हैं फाइनल वेलोसिटी। अगर आपको समझ नहीं आ रहा कि वो कैसे होगी, मतलब इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी में फ़र्क कैसे करें, तो उन्होंने, अ, end, at the end of the question बता दिया कि हमने क्या फाइंड करनी है, फाइनल वेलोसिटी। स्टार्टिंग पे हमारे पास क्या है, initial velocity, that is 10 metre per second.
एक्सेलरेशन गिवन थी, यहाँ गिवन डाटा में आ जाएं। एक्सेलरेशन हमारे पास गिवन थी 0.2 metre per second square, initial velocity given थी 10 metre per second, time 0.5 minute, यानी कि हाफ मिनट उन्होंने कहा था, हाफ मिनट हो जाएगा यहाँ पर 0.5 मिनट एंड इसको अगर हम सेकेंड्स में कन्वर्ट करें तो that would be 30 seconds. Find दो चीज़ें करने को कहा है उसने हमें, एक डिस्टेंस एस और एक final velocity V F. V F के लिए हम यूज़ करेंगे first equation of motion, that is V F is equals to V I plus A T. ये है फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन जो आपने यहाँ इस चैप्टर के अंदर स्टडी की हुई है। वी आई की वैल्यू गिवन है दैट इज़ 10, एक्सेलरेशन की वैल्यू गिवन है 0.2, टाइम की वैल्यू गिवन है 30 सेकेंड्स। सॉल्व करेंगे 0.2 multiply by 30 that is 6, 10 plus 6 is equals to 16 metre per second. Final velocity हमारे पास क्या आ गई यहाँ पर 16 मीटर पर सेकेंड। ये भी हमने एक चीज़ फाइंड की है दैट इज़ फाइनल वेलोसिटी। और यूनिट लिखना लाजमी है, मैं फिर से बता दूं आपको। अब डिस्टेंस, डिस्टेंस, डिस्टेंस के लिए वही फार्मूला जो हमने, अ, 2.2 न्यूमेरिकल में यूज़ किया था, S is equals to V A V multiply by T, यानी कि वेलोस-, अ, वेलोसिटी का एवरेज। एवरेज कैसे लेते हैं, क्वांटिटीज़ को सम करते हैं और जितनी क्वांटिटीज़ हैं उनसे डिवाइड कर देते हैं। V F plus V I divided by two V average के हमने ओपन किया। डिस्टेंस फाइंड करना है, वी एफ वैल्यू भी हमने यहाँ पर निकाली है 16 metre per second. Initial velocity की वैल्यू गिवन है 10 मीटर पर सेकेंड, टाइम की वैल्यू गिवन है 30 seconds. 16 plus 10 26 divided by 2 multiply by 30, यहाँ पर कटिंग करें, two ones are two, two fifteens are thirty and 15 multiply by 26 आ गया 390 मीटर डिस्टेंस। यूनिट अगेन हमने यहाँ पर इसका यूनिट लाजमी लिखा है, यूनिट नहीं लिखेंगे तो मार्क्स कटेंगे, तो आपने यूनिट जब लाजमी लिखना है। इसका डिस्टेंस आ गया 390 मीटर और फाइनल वेलोसिटी आ गई 16 मीटर पर सेकेंड। तो ये वाला न्यूमेरिकल भी हो गया सॉल्व। अच्छा, तो माय डियर स्टूडेंट्स, इस lecture में मैंने आपको समझाया है तीन numericals 2.1, 2.2 एंड 2.3। बाकी numericals में, अ, मैंने समझाए हैं अगले lecture में, वो समझने के लिए आप अगला lecture ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको ये वाला lecture अच्छा समझ आया है तो, अ, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा एंड कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं, I answer you there. And, um, bell icon को प्रेस करना ना भूलिएगा और सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Thank you.